नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naysubah.org असलाम अलेकम नई सुभा के इंडिपेंडेंट लिविंग प्रोग्राम के ओडियो लेर्निंग टिटोरियल्स में खुशाम दी मैं हूँ सनन अजीर आज हम बनाना सिखेंगे मिक्स सबजी इसके लिए जो अज़्जा हमें दरकार हैं वो ये हैं प्याज दो धर्मियाने साइस की बारीक कटी हुई कुकिंग ओइल आधा कप लहसन अदरक का पेस्ट एक टेबल स्पून टमाटर एक पाउ बारीक कटे हुए आलू एक पाउ क्यूब्स में कटे हुए मतर एक पाउ गाजर एक पाउ बारीक कटी हुई बंद गोबी एक पाव बारीक कटी हुई फूल गोबी एक पाव बारीक कटी हुई इसके अलावा वो सबजियां जो आपको पसंद हो थोड़ी थोड़ी डाल सकते हैं हरा धनिया आधी गड़ी बारीक कटी हुई हरे मिर्चे मोटी वाली 6-8 अदद नमक 1.5 टी स्पून या हस्ब जायका कुटी लाल मिर्च 1 टेबल स्पून हल्डी 1.5 टी स्पून जीरा 1 टी स्पून तरकीब सबसे पहले एक खुले मूगी पती लिलें और इसमें तेल डालकर इसे अच्छी तरहां करब कर लें अब इसमें बारी कटी हुई प्यास शामिल करें और प्यास को लाइट ब्राउन कर लें फिर इसमें लेसन अद्रक का पेस शामिल करें और एक से दो मर्दबा चमचे को चलाएं फिर इसमें बारी कटे हुई टिमाटर और मिर्च मसाला शामिल करें और 2-3 डेवल स्पून पानी सामिल करके मसाले को अच्छी तरहां भून ले जब टेमाटर कल जाएं तो इसमें सबजियां शामिल करें और सबजियों को चमचे की मदद से भूनें अगर चमचा चलाने में दुश्वारी हो तो इसमें दो से तीन टेबल स्पून पानी के एड़ करें और मजीद पांच मिनट तक सब्जियों को अच्छी तरहां भूनें इसके बाद इसमें तक्रीबन एक कप पानी का शामिल करें और सब्जियों को धीमी आज़ पर 15 मिनट तक पकने दें फिर चूला बंद कर दें और कटा हुआ हरा धनिया और हरी मिर्चे डाल कर सर्फ करें और इंजॉय करें मज़ेदार में एक सब्जी तयार है आज के लिए इतना ही मिलेंगे नई रस्पी के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफिज ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानिप से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए ये डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए